तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो के जरिए हम देखेंगे कि upstox पे हम Stop Loss कैसे लगा सकते हैं। अगर आप upstox पे इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो जब भी किसी भी स्टॉक का बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए तो सेल के दौरान आपको Stop Loss लगाना चाहिए ताकि आपको लॉस ना हो। तो जब जाएंगे किसी भी स्टॉक को सेल करने के लिए तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाता है, limit, market, stop loss market और Stop Loss Limit. तो आज के इस वीडियो के जरिए हम इन चारों का मतलब समझाएंगे कि आप upstox पे लिमिट कैसे लगा सकते हैं, upstox पे आप Stop loss market कैसे लगा सकते हैं और Stop loss market लगाने से क्या होता है, Stop Loss Limit कैसे लगा सकते हैं और Stop Loss Limit लगाने से भी क्या होता है। तो फिलहाल मैं भी upstox पर हूँ और upstox से मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप upstox पे Stop Loss Limit और Stop loss market लगा सकते हो। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको एक स्टॉक बाय करूँगा। उस स्टॉक बाय करने के बाद जब उस स्टॉक हम सेल करने जाएंगे उस वक्त हम Stop Loss का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं स्टॉक बाय करूँगा वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। मैं जस्ट आपको सिंपल अपना वॉच लिस्ट पे जाना है और वॉच लिस्ट पे जाने के बाद ऊपर जो प्लस साइन दिख रहा है सिंपल प्लस साइन पे क्लिक करना है। प्लस साइन पे क्लिक करके आपको अपना स्टॉक को सर्च करना है जो भी आपने बाय करना चाहिए। तो फिलहाल मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एक स्टॉक बाय करूँगा। तो मैं सर्च कर रहा हूँ एस बी आई एन यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एक स्टॉक हम बाय करने वाला है। तो यहाँ पर बाय हम जनरली करेंगे, सिंपल जैसे बाय करते हैं वैसे तरफ हम बाय करने वाला है। तो देख सकते हो ये जो आज के पूरी डिटेल्स आ चुकी है। अगर आप चार्ट देखना चाहते हो चार्ट भी देख सकते हो, ओवरव्यू भी आप देख सकते हो। तो आपको सिंपल करना क्या है, सिंपल बाय पर क्लिक करना है। बाय का लिस्ट आपको सबसे पहले मिलता है प्रोडक्ट, यानी प्रोडक्ट पे आपको क्या करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिल जाता है, एक मिल जाता है आपको डिलीवरी और दूसरा मिल जाता है इंट्राडे। आप किस पे ट्रेडिंग करना चाहते हैं? अगर आप इंट्राडे चूज़ करते हो यानी आप जिस दिन बाय करते हैं उसी दिन सेल करना चाहते हैं तो आपको चूज़ करना है इंट्राडे। लेकिन अगर आप जिस दिन बाय करेंगे उस दिन अगर आप सेल नहीं करते हो, मान लीजिए जब इसका प्राइस जब तक ऊपर नहीं जाता है, जब आपको प्रॉफिट ना हो तब तक अगर आप होल्ड करना चाहते हैं, अपने पास रखना चाहते हैं तो आप डिलीवरी चूज़ कर लीजिए। तो फिलहाल मैं आज ही बाय करूँगा और आज ही सेल करूँगा, तो इसलिए मैं चूज़ कर रहा हूँ इंट्राडे। इसके बाद आपको क्वांटिटी चूज़ करना है, यानी आप कितना क्वांटिटी खरीदना चाहते हैं। तो फिलहाल मैं एक ही क्वांटिटी, क्वांटिटी में ख़रीद लूँगा, तो मैं एक ही क्वांटिटी डाल रहा हूँ। यहाँ पर आपका बजट के हिसाब से आप चूज़ कर लीजिए। अगर आप एक क्वांटिटी चूज़ करते हो तो आपका जो देना होगा बिल वो है चार सौ उनासी रुपया फिलहाल अभी जो उन्नबे रुपये फिलहाल अभी जिसका प्राइस है। अगर आप दो क्वांटिटी चूज़ करते हैं तो इसका डबल होगा, तीन क्वांटिटी चूज़ करते हैं तो इसका ट्रिपल होगा। तो आपका बजट के हिसाब से आप अपना क्वांटिटी चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको आता है ऑर्डर टाइप। ऑर्डर टाइप पे आपको देखिए यहाँ पर फिलहाल चार ऑप्शंस मिल रहा है, लेकिन बाय के दौरान आपको सिर्फ दो ही ऑप्शंस मिल जाएगा, लिमिट और मार्केट। तो लिमिट में क्या होता है, मार्केट में क्या होता है, अगर आप मार्केट चूज़ करते हो तो मार्केट में भी फ़िलहाल जो प्राइस है आप देख रहे हैं यही प्राइस पर ये बाय हो जाएगा। लेकिन अगर आप लिमिट चूज़ करते हो तो यहाँ पर देखिए आपको प्राइस डालने का ऑप्शन आ रहा है। इसका मतलब आप एक प्राइस डाल दीजिए, उस प्राइस पे ही आप बाय करना चाहते हो। तो फिलहाल अभी जो मार्केट चल रहा है चार सौ सत्तासी रुपया, तो मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ चार सौ अस्सी रुपया जी, चार सौ सत्तासी रुपया। जी हाँ, मैं सात सौ सत्तासी रुपया डाल रहा हूँ। अगर सात सौ सत्तासी रुपया इसका प्राइस गिरता है नीचे की तरफ तो ये ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए कि मैंने सात सौ अट्ठासी रुपया डाल दिया, लेकिन आज के दिन में अगर ये एक इसका प्राइस कभी सात सौ अट्ठासी रुपया तक गिरता नहीं है तो ये बाय नहीं होगा, ये एक यहाँ प्रॉब्लम है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, जो मार्केट प्राइस है उसी में हम बाय कर लेते हैं। तो मार्केट चूज़ करते हो। इसके बाद ऑर्डर कॉम्प्लेक्सिटी में आपको सिंपली रखना है। यहाँ पर फिलहाल बहुत सारे ऑप्शंस मिल गए, इन अलग अलग टॉपिक के अलग अलग ऑप्शंस के ऊपर मैं बात की है, वीडियो बना चुकी है। यहाँ पर आप सिंपली रहने दीजिए और वैलिडिटी में आपको डे ही रखना है। इसके बाद हमको आपको सिंपल करना क्या है, रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करना है। रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका ऑर्डर का सारे डिटेल्स नजर आएगा। आपको सिंपल बाय पर क्लिक कर देना है। बाय पर क्लिक करते देखिए आपका जो ऑप्शन है, ये आपका जो स्टॉक है ये बाय हो जाएगा। आप वॉल पर आ जाएगा, आप अपना ऑर्डर पे जाके देख सकते हैं ये स्टॉक बाय हो चुकी है। ओपन पर देखिए तो कुछ भी नहीं है, क्लोज पर देखिए तो देख सकते हो ये बाय कंप्लीट हो चुकी है, यानी ये एग्जीक्यूट हो चुकी है। आप आपको क्या करना है, आपको Stop Loss लगाना है। तो इसलिए आप देखते हैं कि हम Stop Loss कैसे लगा सके, मार्केट Stop Loss या Stop Loss market कैसे लगाते हैं। आपको सबसे पहले क्लिक करना है पोर्टफोलियो पे। पोर्टफोलियो पर जैसे जाएंगे आपके सामने आपका स्टॉक नज़र आएगा। आपको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है ये आपको देख रहा है। तो फिलहाल मेरे एक रुपया लॉस में चल रहा है। हम इसके ऊपर टैप करेंगे। इसके ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर स्क्वायर ऑफ में क्लिक कर देना है और यहाँ पर हम सबसे पहले लगाएंगे लिमिट। हमें पहले लिमिट लगाना है, उसके बाद ही हम Stop Loss लगा सकते हैं, यानी लिमिट लगाने से पहले हम Stop Loss नहीं लगा सकते। तो अब बात करते हैं कि हम लिमिट कैसे लगाएंगे। लिमिट लगाने के लिए यहाँ पर देखिए आपके सामने एक ऑप्शन मिल रहा है ऑर्डर टाइप। तो आपको सिंपल ऑर्डर टाइप पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने मार्केट लिमिट आ जाएगा, तो आपको सिंपल लिमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लिमिट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने प्राइस डालने का ऑप्शन निकल कर आ रहा है। तो अब बात करते हैं यहाँ पर हम कौन सा प्राइस डालें। यहाँ पर हमें वही प्राइस डालना चाहिए जिस प्राइस में हम इस स्टॉक को सेल करना चाहते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर इस स्टॉक को पाँच सौ रुपये में सेल करना चाहता हूँ, क्योंकि फ़िलहाल इसका जो प्राइस चल रहा है मार्केट में अभी चार सौ अट्ठासी रुपया, यानी इस स्टॉक का प्राइस मार्केट में चार सौ अट्ठासी रुपया चल रहा है। तो मैं जब भी इस स्टॉक का प्राइस पाँच सौ रुपया हो जाएगा मैं इसे सेल करना चाहती हूँ। तो मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ फाइव हंड्रेड रुपीज़। उसके बाद रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक कीजिए और सेल पर क्लिक कीजिए। इतना करते ही आपका अपर लिमिट लग जाएगा, यानी आपका लिमिट लग जाएगा। उसके बाद आपको ऑर्डर टाइप में देखेंगे जो ओपन पोजीशन है, ओपन पोजीशन आ चुकी है। क्या आपका स्टॉक का प्राइस जब भी पाँच हज़ार पाँच सौ रुपया जाएगा ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। तो चलिए ये तो हमने लिमिट लगा दी है। चलिए अब हम देखते हैं कि हम Stop Loss कैसे लगाते हैं। Stop Loss लगाने के लिए हमें वापस से पोर्टफोलियो पे जाना है और आपको अपना स्टॉक फिर से नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये प्रॉफिट लॉस आपको नज़र आएगा। फिलहाल मेरे एक रुपया पंद्रह पैसा लॉस में चल रहा है। हम फिर से क्या करेंगे, इसके ऊपर टैप कर देंगे। इसके ऊपर टैप करने के बाद हम स्क्वायर ऑफ में क्लिक करेंगे।
इसको आप में क्लिक करने के बाद आप हमें Stop Loss लगाना है। अब Stop Loss कैसे लगाएंगे, इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर वैस जैसा है वैसे ही रहने दीजिए। आपको सिंपल यहाँ पर जो ऑर्डर टाइप है इसमें मार्केट रखा है, इस पर टैप कीजिए। इस पर टैप करने के बाद सबसे पहले आपको Stop Loss market लगाना है। तो चलिए मैं Stop Loss market में समझाता हूँ इसे लगाने से क्या होता है। अगर हम Stop Loss market चूज़ करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको एक ट्रिगर प्राइस डालना आता है। ट्रिगर प्राइस का मतलब आपको यहाँ पर एक प्राइस डालना है। चलिए मैं आपको डाल के दिखा रहा हूँ। तो फिलहाल अभी जो मार्केट प्राइस चल रहा है वो है चार सौ अट्ठासी रुपया दस पैसा। तो मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ चार सौ पचासी रुपया। जी हाँ, जब भी इस, इसका मतलब कि जब भी इस स्टॉक का प्राइस चार सौ पचासी रुपया तक पहुँच जाएगा, ये जो स्टॉक है ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा।
यानी इस स्टॉक का प्राइस चार सौ पचासी रुपया से नीचे गिर नहीं पाएगा। चार सौ पचासी रुपया में ये सेल हो जाएगा और आपको लॉस से आप बच सकते हैं। तो ये तो हो गया है Stop Loss market. अब हम देख लेते हैं कि हम Stop Loss Limit कैसे यूज़ कर सकते हैं, यानी Stop Loss Limit लगाने से हमें क्या होता है। ऑर्डर टाइप पे जैसे देखेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शंस मिलेगा Stop Loss Limit. तो चलिए हम Stop Loss Limit के ऊपर क्लिक कर देते हो। जैसे मैंने Stop Loss Limit के ऊपर क्लिक किया तो मेरे सामने और दो ऑप्शंस खुल गया। पहला ऑप्शन है प्राइस और दूसरा ऑप्शन है ट्रिगर प्राइस। तो आप ये दोनों का मतलब क्या होता है, देखिए फिलहाल मार्केट में अभी जो इस स्टॉक का प्राइस चल रहा है वो है सात सौ अट्ठासी रुपया पचानबे पैसा। तो हम यहाँ पर ट्रिगर प्राइस में क्या डालेंगे, तो ट्रिगर प्राइस में मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ सात सौ पचासी रुपया दस पैसा। यानी जब भी स्टॉक का प्राइस सात सौ पचासी रुपया दस पैसा तक जाएगा, स्टॉक जो है ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। कौन से प्राइस में सेल होगा वो प्राइस आपको यहाँ पर डालना है, जो प्राइस वाला ऑप्शन है। जैसे मैं प्राइस वाला ऑप्शन पे अपना प्राइस डाल देती हूँ, तो प्राइस वाला ऑप्शन में मैं डालती हूँ सात सौ पचासी रुपया। यानी जब भी इस स्टॉक का प्राइस नीचे तरफ गिरते गिरते चार सौ पचासी रुपया दस पैसे तक जाएगा तो ये स्टॉक जो है एक्सचेंज के पास चला जाएगा, यानी ये सेल हो जाएगा। कौन सी प्राइस में सेल होगा, जो प्राइस मैंने डाल दिया, यानी सात सौ पचासी रुपया पर ये सेल हो जाएगा जब भी इसका प्राइस सात सौ पचासी रुपया दस पैसा तक जाएगा। तो ये होता है Stop Loss Limit. उसके बाद आपको रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करना है और सेल पे क्लिक करना है। इतना करते ही आपका जो स्टॉक का सेटअप है कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको ऑर्डर पे जाना है और ओपन पोजीशन पे देखेंगे तो आपके सामने दो सेल नजर आएगा। एक ही स्टॉक दो बार सेल किए। पहले बार आपको यहाँ पर आपने अपर लिमिट लगाया, यानी पाँच सौ रुपया तक जाएगा ऊपर की तरफ, तो ये सेल हो जाएगा ऑटोमेटिकली।
और दूसरा सेटअप ने यहाँ पर आपने Stop Loss लगाया, यानी जब भी इस स्टॉक का प्राइस नीचे की तरफ गिरना शुरू होगा, गिरते गिरते जब इसका प्राइस चार सौ पचासी रुपया तक पहुंच जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाता है। ये होता है Stop Loss. इन दोनों सेटअप में से किसी भी एक सेल जब एग्जीक्यूट हो जाए, यानी किसी भी एक सेल कंप्लीट हो जाए, तो जो दूसरा रह चुका होगा, बाकी रहेगा, वो आपको मैन्युअली कैंसिल करना पड़ता है। आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली कैंसिल नहीं होते। लेकिन अगर दोनों सेल में से किसी भी एक सेल एग्जीक्यूट नहीं होता है, यानी ये
ऊपर की तरफ पाँच सौ रुपया तक भी नहीं पहुंचा और नीचे की तरफ जाते जाते चार सौ पचासी तक भी नहीं पहुंचा। तो इसी क्षेत्र में दोनों में से किसी भी एक सेल कंप्लीट नहीं होगा। तो अब ये इस क्षेत्र में आपको करना क्या है, इन दोनों में से किसी भी एक को मॉडिफाई करके आपको मार्केट प्राइस कर देना है, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा।
तो चलिए मैं अपना ऑर्डर पे जाता हूँ और अपना ओपन पोजीशन पे जाता हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो नीचे वाला ऑप्शन है, जो मैं अपर लिमिट दिया है, उस अपर लिमिट पे आपको क्लिक करना है, मॉडिफाई पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर लिमिट के जगह आपको मार्केट चूज़ करना है। मार्केट चूज़ करने के बाद मार्केट में जो भी प्राइस रहा होगा उसी प्राइस में ये सेल हो जाएगा। तो इसलिए मैं मार्केट चूज़ कर लिया। उसके बाद हम यहाँ पर रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करेंगे और सेल कर देंगे। सेल करते हैं दोस्तों देख सकते हो मेरा जो स्टॉक है ये सेल हो गई है। सेल हो जाने के बाद आप देख सकते हो, हाँ, आप मेरा क्लोज पे जाएंगे तो ये सेल हो चुकी है, कंप्लीट दिखा रहा है। तो
आपका किसी भी एक सेल एग्जीक्यूट होने के बाद, यानी किसी भी एक सेल कंप्लीट होने के बाद आपका जो दूसरा सेल बाकी रहेगा उसे आपको मैन्युअली कैंसिल करना होता है, वो आपको ऑटोमेटिकली कैंसिल नहीं होता है।
तो चलिए देख सकते हो मेरा जो एक स्टॉक था वो मैंने सेल कर दिया। अब हमें क्या करना है, देखिए जब भी आप अपना ऑर्डर का ओपन में जाएंगे तो आपका एक और लिमिट जो है अभी भी पेंडिंग पर है। तो आपको क्या करना है, इसे मैन्युअली कैंसिल कर देना है। यानी किसी भी एक स्टॉक जब एग्जीक्यूट हो जाता है, लिमिट अपर लिमिट हो या लोअर लिमिट, उसके बाद जो भी रह जाता है वो आपको मैन्युअली कैंसिल करना है। तो चलिए हम देखते हैं कि कैंसिल कैसे करें। कैंसिल करने के लिए आपको अपना ऑर्डर पे जाना है, आपको वो जो ओपन पर क्लिक करना है। अब उसके बाद आपको इस स्टॉक के ऊपर टैप करना है और टैप करने के बाद यहाँ पर जो कैंसिल का ऑप्शन नज़र आ रहे हैं आपको कैंसिल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यस पे क्लिक कीजिए, आपका ये जो ऑर्डर है ये कैंसिल हो चुकी है क्योंकि मैंने एक स्टॉक सेल कर दी है। अगर ऑटोमेटिकली भी सेल हो जाए अपने लिमिट प्राइस पे तो भी आपको एक स्टॉक रह जाएगा ओपन में, वो आपको कैंसिल कर देना है। तो ये कैंसिल हो गया। तब अब हम फ़ोन पे जाके देख सकते हैं कि हम क्या है। देखिए जब भी हम फ़ोन पे आएंगे तो देख सकते हो मेरा जो पैसा है वो मेरा फ़ोन पे ऑलरेडी ट्रांसफ़र हो चुकी है। तो इसी तरह हम जो है Stop Loss लगाते हैं upstox में। ये बहुत ही सिंपल सा एक तरीका है।